इक्कीसवीं सदी के महान आचार्य परम पूज्य श्वेतपिच्छाचार्य श्री विद्यानंद जी महामुनिराज की द्वितीय पुण्यतिथि 22 सितंबर 2021 दिन बुधवार को है। उनके समाधि दिवस के अवसर पर उनके शिष्य परम पूज्य आचार्य श्रुत सागर जी मुनिराज के सानिध्य में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। यह कार्यक्रम श्री भरत क्षेत्र दिगंबर जैन मंदिर जो कि पावापुरी नजफगढ़ दिल्ली में आयोजित किया गया है। आचार्य परम पूज्य श्वेतपिच्छाचार्य श्री विद्यानंद जी महामुनिराज का जन्म कर्नाटक में 22 सितंबर अठारह में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा शांति सागर आश्रम से ली थी। इसके बाद उन्होंने 15 अप्रैल 1946 को क्षुल्लक दीक्षा ली थी। परम पूज्य श्वेतपिच्छाचार्य सिद्धांत चक्रवर्ती आचार्य श्री विद्यानंद जी मुनिराज का रविवार दिनांक 22 सितंबर 2019 को उत्तम समाधि मरण हो गया था। आचार्य श्री विद्यानंद मुनिराज प्रमुख विचारक, दार्शनिक, संपादक, संरक्षक, महान तपोधनी, ओजस्वी वक्ता, प्रखर लेखक, शांत मूर्ति व परोपकारी संत थे। इन्होंने अपना समस्त जीवन जैन धर्म द्वारा बताए गए अहिंसा, अनेकांत व अपरिग्रह के मार्ग को समझने व समझाने में समर्पित किया। भगवान महावीर के सिद्धांतों को जीवन दर्शन की भूमिका पर जीकर अपनी संत चेतना को संपूर्ण मानवता, परमार्थ एवं कल्याण में स्वयं को समर्पित करके अपनी साधना, सृजना, सेवा व समर्पण को सार्थक पहचान दी है। उनका नाम न केवल जैन साहित्य में अपितु संपूर्ण हिंदी साहित्य में एक प्रमुख हस्ताक्षर के रूप में प्रतिष्ठित है। आचार्य विद्यानंद जी अपनी कठिन दिनचर्या, संयम और तपस्या के बल पर इस युग के महान जैन संतों में गिने जाते हैं। अपना संपूर्ण भावी समय कठोर ध्यान और साधना को समर्पित करने के लिए इन्होंने अपने परम शिष्य आचार्य श्रुत सागर मुनिराज को अपना उत्तराधिकारी बनाने की घोषणा की। दिन 18 मार्च 2018 को सारे विशेषणों से मुक्त होकर आचार्य विद्यानंद जी ने यह दिखा दिया कि साधना की भूमिका पर उपाधियां और पद कैसे छूटती हैं। सचमुच यह घोषणा इस सदी के राजनेताओं के लिए सबक बनी, जिनके जीवन में चरित्र से भी ज्यादा कीमती पद, प्रतिष्ठा, प्रशंसा और पैसा है।